नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। H P L T commission L T TET की तैयारियां अगर आप लोग कर रहे हैं तो ये वाली क्लास आपके लिए ही है और बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है जो आपके pryojanmoolak hindi के अंतर्गत आता है, हमारा पत्राचार से संबंधित टिप्पण। आज हम इसके अर्थ, इसकी विशेषताएं और टिप्पण को लिखते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है, ये सारी चीज़ें हम आज इसमें डिस्कस करने वाले हैं। तो बहुत ही ज़रूरी टॉपिक है देखना। इस टॉपिक के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा क्लासेस वगैरह आपको अमूमन मिलती नहीं है और आज के समय में यहाँ से यानी कि जो पत्राचार वाला पोर्शन है उससे भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और ये बात आपने नोटिस की होगी, अभी जो आपका lt tet का पेपर हुआ है, इससे पहले भी टेट या फिर lt commission में यहाँ से प्रश्न पूछे गए थे। तो इन टॉपिक्स के बारे में भी आपको थोड़ी थोड़ी जानकारी होना अब बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न लगातार आप देख रहे हैं कि लगभग पाँच सात प्रश्न आपको जो है, जो हमारी pryojanmoolak hindi है उससे पूछता है। तो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण बात यह है कि इस बारी जो हमारी लाइव क्लासेस अभी टीचमिंट पर चल रही हैं उसमें ये सारी चीज़ें आपको अवेलेबल हो रही हैं। तो आज इस कड़ी में हमारी जो अगली क्लास होने जा रही है वो इसी विषय पर है, टिप्पण के अर्थ और विशेषताओं पर, और इसके जो मुख्य उद्देश्य हैं क्या क्या रहते हैं, टिप्पण के कौन कौन से भेद हैं, उन सब बातों को हम यहाँ पर सिलसिलेवार करके देखेंगे। तो I hope आप लोगों के लिए ये लेक्चर जो है वो उपयोगी रहेगा और इसको करने के पश्चात आप जो है अपने नोट्स इत्यादि जो है वो एक बार ज़रूर बना लें ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी और समस्या ना रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर देख रहे हैं टिप्पण का अर्थ और इसकी परिभाषा। तो यहाँ पर देखिए स्पष्ट शब्दों में लिखा है कि अंग्रेजी के नोटिंग का हिंदी पर्याय है जिसका अर्थ टिप्पण ही रहता है, ठीक है, और यही इसको आप टिप्पणी भी कई जगह कह देते हैं। तो हमेशा आपको प्रश्न केवल इतना सा ही पूछता है देखना, जो lt tet में तो यही प्रश्न बनता है कि अंग्रेजी के नोटिंग का हिंदी पर्याय क्या है, या फिर जो आपका टिप्पण है उसको अंग्रेजी में किस नाम से जाना जाता है। तो ये आप सिंपली याद रखेंगे कि नोटिंग जो है इसका अंग्रेजी मीनिंग हो जाएगा। ये हो गया, ये सामान्य सी बात होगी, ठीक है। इसके साथ साथ अब यहाँ पर इसकी कुछ परिभाषाएं दी गई हैं, उससे जब जब आप इसको समझेंगे तो आप बहुत ही आसानी से जो है टिप्पण के बारे में जान जाएंगे कि टिप्पण आखिर में है क्या चीज़। शब्द से ही आपको मालूम हो रहा है कि किसी चीज़ के ऊपर टिप्पणी प्रस्तुत करना है ना। तो यहाँ पर लिखा है देखिए, नालंदा शब्द सागर के अनुसार एक ऐसा छोटा लेख जिसके द्वारा जो गूढ़ वाक्य हैं उनका विस्तृत अर्थ बताया जाए, यानी कि जो कोई स्पष्ट बात ना हो उस बात को जो है उसमें स्पष्टता के साथ और विस्तार के साथ जब जहां पर रखा जाए वो है आपका टिप्पण। ये हम सिर्फ शब्द की बात कर रहे हैं, अभी देखना कि टिप्पणी शब्द से क्या अभिप्राय है।
ठीक है। लेकिन जब हम सरकारी कार्यालय में देखेंगे तो फिर वहां पर हम क्या जानेंगे, उस आधार पर जो है इसका अर्थ प्रस्तुत करेंगे। दूसरी चीज यहां पर लिखी है, देखिए, वृहद हिंदी शब्द सागर के अनुसार। ये परिभाषाएं इसलिए भी जरूरी हैं क्योंकि इस बारी आपने देखा होगा कि अनुवाद विज्ञान की परिभाषा जो है वो कहां से पूछी थी, lt tet के एग्जाम में पूछी थी। तो इसलिए अगर आपको यहां से भी कोई अगर एक आधी परिभाषा पूछ ली जाए तो इसलिए उसको तो भी आप थोड़ा सा ध्यान रख सकते। तो वृहद हिंदी शब्द सागर के अनुसार क्या है, किसी अधिकारी के प्रस्ताव आदि के संबंध में, तो यहां पर देखिए ये बोल रहा है कि कोई अधिकारी या कोई प्रस्ताव इत्यादि के संबंध में अन्य अधिकारी या सहायक द्वारा संक्षेप में प्रकट की गई राय, सुझाव या आपत्ति। तो यहां पर आपको थोड़ा सा स्पष्ट हो गया होगा, क्योंकि जो हम अभी सरकारी पत्राचार पढ़ रहे हैं कि हमारे कार्यालयों में जो भी चीज़ें रहती हैं, जो भी कार्रवाई होती है वो किसके माध्यम से होती है, पत्राचार के माध्यम से होती है, पत्र व्यवहार के माध्यम से होती है। तो पत्र जो है एक छोटे अधिकारी से बड़े अधिकारी की तरफ अनेक सोपानों से होकर के गुजरता है, ठीक है। तो उस प्रक्रिया के दौरान ही ये बोल रहा है कि किसी अधिकारी को प्रस्ताव आदि के संबंध में अन्य अधिकारी के सहायक के द्वारा जो संक्षेप में प्रकट की गई राय, सुझाव या आपत्ति रहती है, ठीक है, देखी सुनी सोची हुई बातों, तथ्यों आदि का बाद में काम आने के लिए लिखा गया संक्षिप्त विवरण ही क्या कहलाता है, आपका टिप्पणी कहलाता है। तो देखिए, मान लीजिए जैसे किसी एक कार्यालय में कोई पत्र आया है, ठीक है, तो उस पत्र के निपटारे के लिए क्या किया जाएगा, उस पर जो है छोटी छोटी टिप्पणियां प्रस्तुत की जाएंगी। जिन जिन भी संबंधित अधिकारियों के पास वो पत्र पहुंचेगा तो वो अपनी अपनी उसके ऊपर जो है वो राय, अपने सुझाव और अपनी कुछ और चीज़ें जो है वो व्यक्त करेगा। या फिर किसी ने उस अपनी स्वीकृति देनी है, किसी ने जो है उसको उसके ऊपर आपत्ति दर्ज करनी है। तो ये सारी प्रक्रिया को ही बोला गया है कि ये क्या है, टिप्पण है। तो यहाँ पर बोला हुआ है कि देखी सुनी सोची हुई बातों, तथ्यों आदि का बाद में काम आने के लिए लिखा गया जो संक्षिप्त विवरण है, क्योंकि वो बाद में तो काम आएंगी, वो सारी टिप्पणियां जो की हुई हैं उसी के आधार पर आपका ड्राफ्ट बनेगा, ठीक है, जिसको हम प्रारूप कहते हैं, उसी के आधार पर जो है प्रतिवेदन बनेगा लास्ट में। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रख लेनी है कि सबसे पहले आपका क्या रहता है देखना। इसमें आपका सिंपल सा है कि एक पत्र जो है हमारे जो कार्यालय में आता है उसके ऊपर अलग अलग अधिकारी जो है अपनी राय, अपने सुझाव, अपनी आपत्ति इत्यादि दर्ज करते हैं। यहीं से ही हमारा जो टिप्पण कार्य है वो शुरू हो जाता है। इसीलिए बोला गया है कि कार्यालय पद्धति में मामलों के निपटारे में जो टिप्पणी है वो एक रीढ़ की हड्डी का काम करती है, क्योंकि जैसे हम भी देखते हैं कि किसी भी काम को अगर हम निजी ज़िंदगी में देखें तो उसके ऊपर हम टीका टिप्पणी जो है वो ज़रूर करते हैं कि ये बात ऐसे नहीं ऐसे होनी चाहिए थी, ये ठीक है मैं इससे अग्री कर रहा हूँ, नहीं कर रहा हूँ। तो यही बात यहाँ पर ये इस टिप्पण के संदर्भ में भी कह रहा है कि हमारी कार्यालय की जो कार्य प्रणाली रहती है, है ना, जो कार्य करने की पद्धति है, तो उसमें मामलों के निपटारे में एक रीढ़ की हड्डी का काम कौन करता है, तो ये आपका टिप्पणियां ही रहती हैं। ठीक है, तो ये इसका सामान्य सा अर्थ हो गया जो आपको समझना है। अभी तक पेपर में जो प्रश्न यहाँ से रहा है वो सिर्फ यही रहा है कि नोटिंग का हिंदी पर्याय क्या है, या फिर आपको ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि जो आपका टिप्पण है उसको अंग्रेजी में क्या कहा जाता है। इसके अलावा और प्रश्न नहीं रहा है, लेकिन अब लगातार जो आपका परीक्षा है उसका स्तर जो है आप देखते हैं लगातार बढ़ रहा है, इसलिए आप थोड़ा सा ये ध्यान जरूर रखें कि अब आपको जो है इस प्रकार की परिभाषाएं और थोड़ी सी समझ जो है वो ज़रूर विकसित करनी पड़ेगी। ठीक है, तो ये हो गया इसका अर्थ और परिभाषा। अब थोड़ा सा इसका सामान्य परिचय की तरफ और देखते हैं। यहाँ पर लिखा देखिए टिप्पण सामान्य सा परिचय। तो सबसे पहले लिखा है किसी भी कार्यालय में जब कोई पत्र आता है तो उस पर कार्यवाही शुरू हो जाती है। तो ऑब्वियस सी बात है कि जैसे ही कोई पत्र आ जाएगा तो उसके ऊपर जो है और आगे की प्रक्रिया जो है वो शुरू उसी टाइम से ही हो जाती है। और इस कार्यवाही का क्रम तब तक चलता रहता है जब तक कि उस पत्र में उठाई गई बात का निपटारा ना हो जाए। तो ये बात भी जरूरी है कि भाई अब ठीक है कोई पत्र आ गया, कार्यवाही तो कार्यालय में शुरू होगी होगी, और उस कार्यवाही का क्रम कब तक चलेगा, जब तक कि उसमें जो भी बात, जो भी सुझाव, जो भी आपत्ति इत्यादि दर्ज न की गई हो उसको सही तरीके से निपटाया न जाए। इस कार्यवाही या कार्य के प्रत्येक चरण में जो सुझाव, संकेत, तथ्य, सूचनाएं और आपत्तियां आदि लिखकर रखी जाती हैं उसे ही टिप्पण कहा जाता है। तो यहां पर आपको अब बहुत ही सरलता से ये बात समझ में आ गई होगी कि टिप्पण से क्या अभिप्राय है। तो यहां पर आप सिंपली कह रहे हैं कि जो भी कार्य के प्रत्येक चरणों में हमें सुझाव, संकेत, तथ्य या कुछ भी सूचनाएं इत्यादि या कुछ आपत्तियां रही हैं उनको हम लिखकर जब रखते हैं तो वही आपकी क्या हो जाती हैं, टिप्पणियां कहलाती हैं। किसी पत्र को निपटाने के लिए सरकारी तथा अन्य संस्थाओं में जो कार्यालयी कार्यवाही होती है उसे टिप्पण कहते हैं। सरल शब्दों में आप ये कह सकते हैं, बिल्कुल संक्षिप्तता के साथ अगर आपसे कोई प्रश्न पूछे कि टिप्पण क्या है तो आप सिंपली ये कह सकते हैं कि भाई सरकारी कार्यालयों में या फिर कोई और संस्थाएं रही हैं, ठीक है, किसी भी पत्र को निपटाने के लिए जो भी कार्यालय कार्यवाही रहती है उसको ही हम क्या कहेंगे, टिप्पणी कहेंगे। सिंपल सी बात, ठीक है। टिप्पणी जो है सरकारी कार्यालयों में किसी विचाराधीन पत्र को निपटाने हेतु तैयार की गई लिखित अभियुक्तियों को कहा जाता है। अभियुक्ति होती है छोटी छोटी बातें जो रही हैं, जो छोटी छोटी टिप्पणियां एक तरीके से, ठीक है। तो इसको आप यहां पर ध्यान में रखिएगा कि भाई एक ही चीज को ये कह रहा है लेकिन अलग अलग तरीके से कहने की बात यहां पर हो रही है। मतलब इसका निष्कर्ष तो एक ही निकल रहा है ना कि हमारी जो सरकारी कार्यालय में कार्यवाही रहती है, ठीक है, जो भी आपकी आ, काम को लेकर के कुछ सुझाव हैं, कुछ आपकी सूचनाएं हैं या कुछ और चीज़ें हैं, उनको आप कैसे रखते हैं, तो वही आपका टिप्पणी हो जाएगा। तो ये था टिप्पण का सामान्य सा परिचय, इसके परिभाषा और टिप्पणी जो है वो आपके कार्य पद्धति में, कार्यालय पद्धति में क्या मानी गई है, एक रीढ़ की हड्डी माना गया है। ये था आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट पहला भाग इसका, ठीक है। अब इसके बाद हम दूसरे नंबर पर जानेंगे इसकी मुख्य बातें क्या-क्या रहती हैं एक टिप्पणी में, ठीक है, क्योंकि ये भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि टिप्पणी में कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो आवश्यक हैं, यानी कि ऐसी चीज़ें जो एक टिप्पणी में शामिल रहेंगी। तो ये छः सात चीज़ें हैं यहाँ पर देखना। सबसे पहले है आपका विचारणीय विषय। विचारणीय विषय से हम क्या समझते हैं कि सबसे पहले जो आपका पत्राचार है या जो आप एक आपके पास या कार्यालय में एक पत्र आता है तो उसमें क्या रहेगा, सबसे पहले आपको जो है उसका एक संक्षिप्त सार जो है वो दिया रहता है पत्राचार का, ठीक है, सबसे पहले, ठीक है। दूसरी चीज बोल रहा है विषय की पृष्ठभूमि, यानी कि यहां पर आप देखेंगे कि जो प्रश्न है उसके समाधान के लिए जो है उचित सुझाव और विवरण प्रस्तुत किया जाता है। यानी कि आप देखेंगे कि कोई भी विषय है उसकी एक पृष्ठभूमि रहती है, कोई भी काम है उसकी भी एक पृष्ठभूमि रहती है, तो वहां से हम क्या लेते हैं, कुछ समाधान लेते हैं, कुछ सुझाव लेते हैं। यही चीज़ यहाँ पर बताने की कोशिश दूसरे नंबर में रहेगी टिप्पण में। तो पहली चीज़ तो हो गई कि भाई इसमें एक सार दिया रहेगा, दूसरा इसमें आपको जो है विवरण या कोई सुझाव जो भी आपका प्रस्तुत प्रश्न है उसमें उसको हम देखेंगे, ठीक है। फिर तीसरे नंबर पर आता है विषय संबंधी विभिन्न दृष्टिकोण, ठीक है, यानी कि जो सुझाव अभी आप लोगों ने पहले मतलब विषय की पृष्ठभूमि में हम देखते हैं कि ये ये सुझाव इस पे हो सकते हैं, ये ये जो है उसका उचित विवरण दिया जा सकता है। तो उसके बाद ये बोल रहा है कि जो सुझाव पर जो अधिकारी हैं उनके आदेश या कुछ उनके द्वारा दिए गए निर्देश इत्यादि जो हैं वो रहते हैं, इसलिए इसको कहा गया है कि विषय संबंधी विभिन्न जो है दृष्टिकोण यहाँ पर रहते हैं। तीसरे नंबर पर जो टिप्पण में मुख्य बात होनी चाहिए। तो ऑब्वियस सी बात है कि जब तक जो जिस अधिकारी को वो पत्र जा रहा है उस पर वो भी अपनी प्रतिक्रिया नहीं दे, देगा तब तक जो है वो टिप्पण टिप्पण अधूरा हो जाएगा। फिर उसका तार्किक विश्लेषण भी आवश्यक है, ठीक है, यानी कि जो पहले निर्णय हो गए हैं उनको भी ध्यान में रखा जाए, आगे क्या चीज़ें उससे होंगी उनका भी ध्यान रखा जाना चाहिए। तो ये टिप्पण में भी आवश्यक चीज़ है देखना। चौथे नंबर पर इसको आप याद रखिएगा कि उसका तार्किक विश्लेषण भी जरूरी है। फिर वैधानिक स्थिति, वैधानिक स्थिति से आप सिंपल सा याद रखेंगे देखना कि जो भी आपका विचाराधीन प्रश्न है उससे संबंधित कुछ नियम और अधिनियम का उल्लेख जो है इसमें रहेगा कि क्या वो सही है या नहीं है, ठीक है। तो वैधानिक स्थिति भी आपका टिप्पण में मुख्य रूप से रहेगी और लास्ट में सुझाव और निष्कर्ष ये जो है आपको रखने होते हैं। तो ये टिप्पण की कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जिन बातों को जो है आपको शामिल करना ही रहता है टिप्पण में। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा। विचारणीय विषय, विषय की पृष्ठभूमि, संबंध, उस विषय से संबंधित आपका एक दृष्टिकोण, फिर उसका विश्लेषण भी, फिर वैधानिक स्थिति भी और लास्ट में उसका सुझाव और निष्कर्ष भी आवश्यक हो जाएगा, ठीक है। तो ये थी टिप्पण में शामिल कौन-कौन सी बातें हैं जिनको आपको ध्यान में रखना था। इसके बाद और जो चीज़ें रहती हैं टिप्पण में वो कौन-कौन सी हैं इसको देख लीजिए। तो टिप्पण लेखन की प्रक्रिया, कि कैसे जो है टिप्पण लिखा जाता है, कौन-कौन से प्रोसेस से होकर ये गुजरेगा। तो सबसे पहले देखिए यहां पर क्या लिखा है, जिस पत्र पर विचार किया जाना होता है उस पर सबसे पहले क्या रहेगा, कनिष्ठ अधिकारी। यानी कि किसी भी कार्यालय में आप जाएंगे कि कोई भी पत्र आ जाता है, ठीक है, जिस पर हमें अब उसके बाद जैसे मान लीजिए आपके कार्यालय में कोई पत्र पहुंच गया, आप उसी टाइम से ही उस पर क्या है, कार्यवाही करना शुरू कर देते हैं, ठीक है, विचार करना शुरू कर देते हैं। तो सबसे बात, पहली बात यह बोल रहा है कि सबसे पहले किसके पास जाएगा, कनिष्ठ अधिकारी, यानी कि जो जूनियर अधिकारी रहते हैं हमारे, ठीक है। इसमें आपका मुख्य रूप से कौन रहता है, क्लर्क रहता है, जो लिपिक होते हैं उनके पास पहुंचेगा, ठीक है। तो कनिष्ठ अधिकारी अपने रिकॉर्ड के अनुसार टिप्पण के साथ एक प्रारूप तैयार करके अपने से उच्च अधिकारी के सामने स्वीकृति हेतु भेजता है। तो बहुत ही सरलता के साथ यहां पर बताने की कोशिश की गई है, देखना कि सबसे पहले कहां पर आएगा, कनिष्ठ अधिकारी या क्लर्क के पास आएगा। वो फिर अपनी पुरानी फाइल्स, पुरानी चीज़ें जो रहेंगी उस पर कोई भी प्रश्न है उससे संबंधित जो भी चीज़ें हैं उसके अनुसार वो है टिप्पणी के साथ क्या करता है, एक ड्राफ्ट तैयार करके रखता है और फिर जो है वो अपने से उच्च अधिकारी के पास भेजेगा। वो जो उच्च अधिकारी है वो अपने से उच्च अधिकारी के पास और लास्ट में इसी तरीके से संस्था या फिर मंत्रालय या फिर आपका कोई और चीज़ है तो उसके बिल्कुल जो हेड है उसके पास जो है वो ऐसे ऐसे करके गुजरेगा। इसीलिए हमने पहले भी कहा था कि भाई एक जो पत्र है, सरकारी पत्र है या फिर karayalyi पत्र जिसको हम कहते हैं, वो अलग-अलग भागों से होकर के या अलग-अलग अधिकारियों या अधीनस्थ अधिकारी जो रहते हैं देखना उनके पास होकर जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ क्या होगी यहाँ पर, तो वो अपने उच्च अधिकारी के पास स्वीकृति के लिए भेज देता है। टिप्पण का प्रारूप स्वीकृत हो जाने पर वह पुनः उसे टंकित कर, बाद में फिर से उसके पास ही आएगा देखना क्लर्क के पास, और क्लर्क जो है उसको टंकित, टंकित का मतलब टाइप करके क्या करेगा, उस उच्च अधिकारी से हस्ताक्षर करवाता है जिसके नाम से टिप्पण भेजा जाना होता है कि भाई जिसके नाम से वो भेजा जाएगा उसके हस्ताक्षर वो क्या करेगा, हस्ताक्षर करवाता है और टाइप जो है वो खुद करता है। आपने कार्यालयों इत्यादि में देखा होगा कि सारा टाइपिंग वगैरह का काम क्लर्क करेगा, लास्ट में जो उच्च अधिकारी उस पर अपनी स्टैंप ही लगाता है, या स्टैंप भी लगाने वाला भी और होता है, सिर्फ वो सिग्नेचर करेगा, ठीक है। यानी कि भेजा वो उसकी तरफ से जा रहा है, लिख कौन रहा है उसको, जो नीचे के अधिकारी हैं वो सारी बातें उस पर लिख रहे हैं, टीका टिप्पणियां कर रहे हैं। तो यही है आपका टिप्पण लेखन की प्रक्रिया, बहुत ही सरलता के साथ जो है यहाँ पर बताया गया है। इसके ज़्यादा बाहर आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। इतनी चीज़ें अगर आप याद रख लेंगे तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। अभी ऐसा तो है नहीं कि आपको यहाँ से अभी प्रश्न बहुत लंबा लिखने को आएगा। अभी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए पढ़ रहे हैं तो वहाँ पर तो आपको सर्कल ही करना है, दो चार चीज़ें दी रहेंगी, बस उतना सही आपको याद रख लेना है। तो मुख्य बातें जो शामिल हैं उनको थोड़ा सा याद रखें। कई बार ऐसा प्रश्न आता है कि टिप्पण लेखन में कौन-कौन सी बातें जो हैं वो शामिल नहीं रहती हैं, या फिर टिप्पण की परिभाषा आपको पूछी जा सकती है कि किसने ये परिभाषा दी है, या फिर आपको ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है कि टिप्पण को अंग्रेजी में क्या कहते हैं। फिलहाल आपको ये प्रश्न ही बन सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद जो है आगे आपको और कौन सी बातें हैं जो इसमें ध्यान में रखनी है, यहाँ पर है देखिए, टिप्पण लेखन में ध्यान देने योग्य बातें।
ठीक है, या फिर आप इसको विशेषताओं के तौर पर भी ले सकते हैं कि टिप्पण लिखते समय हमें किन किन बातों के जो ध्यान रखना है, या फिर टिप्पण लिखने की कौन कौन सी विशेषताएं हैं। ठीक है, एक ही चीज़ है ये। ठीक है, तो आप देखेंगे टिप्पण लेखन भी जिस तरीके से आपने पत्र लेखन को माना था कि वो भी एक कला है, वो एक प्रोसेस से आती है, टिप्पण लेखन भी ठीक वैसा ही है कि जब निरंतर हम प्रयास करेंगे, लगातार लिखते रहेंगे, तभी हम जो है इसको बहुत ही प्रभावी ढंग से जो है वो लिख सकते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पर आप एक चीज़ और ध्यान रखेंगे कि जो आपका पत्राचार है और टिप्पण है, इसमें थोड़ा सा आपको क्या रखना है, ध्यान रख लेना है। ठीक है, तो टिप्पण तो आपका कहाँ पर रहेगा, ये आपके कार्यालय पत्रों में रहेगा, जबकि पत्र जो थे आपके सिंपल से देखना, उसमें आपको इस तरीके की कोई भी टीका टिप्पणी करने की जरूरत नहीं रहती, जो आपके सामाजिक पत्र इत्यादि रहते हैं। ठीक है, तो चलिए इसमें देखते हैं ध्यान देने योग्य जो मुख्य बातें हैं वो कौन कौन सी हैं या इसकी मुख्य विशेषताएं क्या रहेंगी। सबसे पहले लिखा है देखिए, टिप्पणकार द्वारा जिस समस्या पर टिप्पण लिखा जाता है उसका स्पष्ट निर्देश तथा उसको सुलझाने के लिए स्पष्ट सुझाव देने चाहिए। तो पहली चीज इसने बोल दिया कि जो आपका टिप्पणकार है वो क्या करेगा कि जिस भी समस्या पर वो टिप्पण लिखेगा उसका वो क्या करेगा, स्पष्ट निर्देश और उसको सुलझाने के लिए सुझाव भी स्पष्टता के साथ देगा। यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो आपका टिप्पण है वो कैसा होता है, एक उद्देश्य को लेकर के रहता है, यानी कि उद्देश्य पूर्णता पहली जो महत्वपूर्ण विशेषता है। इसके अनुसार आप कहेंगे कि टिप्पण क्या है, सो उद्देश्य होता है, यानी कि उद्देश्य पूर्ण रहेगा। ठीक है, उसमें कोई बेकार की बात नहीं रहेगी। ठीक है, तो ये बात आपको यहां पर ध्यान में रखनी है। दूसरी चीज क्या बोल रहा है, पूर्वापर क्रम का निर्वाह। यहां पर एक और चीज है देखना कि टिप्पणी में क्या है कि जो आपका एक क्रम है कि किस बात को कैसे रखना है वो यहां पर रहता है। यहां पर लिखा है देखिए, सबसे पहले समस्या पर हुए पत्राचार का संक्षिप्त परिचय रहेगा। ठीक है, और फिर बोल रहा है कि वर्तमान स्थिति और अंत में उसके समाधान हेतु विविध विकल्प और कानूनी स्थिति जो है वो स्पष्ट की जानी चाहिए। तो ये बात आप यहां पर ध्यान में रखें, ठीक है, कि जो आपका यहां पर आपका जो टिप्पण है उसमें क्या रहेगा, समस्या पर विचार पहले पहल, फिर वर्तमान स्थिति और उसका जो है समाधान इत्यादि कैसे रहेगा, इस चीज़ को भी यहाँ पर ज़रूरी जो है वो ध्यान में रखना होता है। यानी कि एक क्रम जो रहता है उसका निर्वाह अच्छे तरीके से करना होता है कि टिप्पणी में आप आगे पीछे बात जो है वो नहीं कर सकते। ठीक है, भाषा भी कैसी बोली गई है यहाँ पर, कथ्यानुकूल होनी चाहिए, संक्षिप्त होनी चाहिए, स्पष्ट एवं तर्कपूर्ण जो है वो भाषा इसके लिए जरूरी है। ठीक है, तो इस बात को आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, देखना कि वो ऐसी उलझाव वाली बात जो है यहाँ पर टिप्पणी में नहीं हो सकती जिससे कि कोई संदेह की स्थिति रहे। ठीक है, इसलिए बोला गया है कि आ, मतलब जो अधिकारी है जिसके पास टिप्पणी भेजी जा रही है या जो टिप्पणी कर रहा है, ठीक है, उसको उसमें किसी भी प्रकार के कोई संदेह या कोई भ्रम की स्थिति नहीं होनी चाहिए। यानी कि वो ऐसी होनी चाहिए कि एक बार ही पढ़ने से जो है पूरी की पूरी बात जो है आसानी से समझ आ जाए किसी को भी। ठीक है, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना है। और इसीलिए बोला गया है कि जो टिप्पणीकार हैं वो जो है समस्या को सुलझाने वाला होना चाहिए, ना कि समस्या में डालने वाला होना चाहिए, ठीक है। ये बात यहां पर महत्वपूर्ण है, ठीक है। और दूसरी तरफ आप देखेंगे कि इसमें क्या रहेगा, आपका भाषा जो है अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। टिप्पण सदैव अन्य पुरुष में ही लिखा जाता है, ये बात भी आप यहां पर ध्यान में रखेंगे, ठीक है। साथ ही साथ बोला गया है टिप्पण में आए संदर्भ जो है हाशिए में स्पष्ट देने चाहिए और रेखांकित भी जो है वो होने चाहिए। तो ये बात भी यहाँ पर महत्वपूर्ण है कि जो आपका टिप्पण है उसमें जो संदर्भ इत्यादि रहते हैं वो कहाँ पर रहेंगे, आपके हाशिए में रहने चाहिए और हमें उन्हें जो है अंडरलाइन भी करना होता है, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर ध्यान रखने लायक है। बाकी यहाँ पर बाकी आप ये भी देखेंगे कि जो टिप्पणकार हैं वो जो है व्यक्तिगत नहीं होना चाहिए, ठीक है, व्यक्तिगत नहीं होना चाहिए। व्यक्तिगत आक्षेपों से उसको हमेशा मुक्त रहना जरूरी माना जाता है। तो ये बात भी महत्वपूर्ण है जो आपको इसमें याद रखनी है कि एक टिप्पण लिखते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए या फिर टिप्पण की मुख्य विशेषताएं यहां से आपको निकालनी है। पहला पहला उद्देश्यपूर्ण है, उसमें एक निश्चित क्रम रहता है। फिर भाषा सरल स्पष्ट होनी चाहिए, अलंकारिकता इत्यादि उसमें ज़रा भी नहीं रहनी चाहिए, ठीक है। अन्य पुरुष में लिखा रहना लिखा रहता है, ठीक है। और साथ ही साथ आप देखेंगे कि जो आपके संदर्भ हैं वो हाशिए में दिए रहेंगे, ठीक है। इन चीज़ों को आप यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान में रखें, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है ये, ओके। तो एक बार आप हैं जो ध्यान देने योग्य हैं। इन सभी बातों को आप मानेंगे कि ये इसके अंतरंग विशेषताएं हैं, ठीक है। अंतरंग का मतलब हुआ आपकी जो आंतरिक। अब इसकी जो बाहरी विशेषताएं हैं या फिर कुछ अन्य बातें रही हैं जो ध्यान देने योग्य हैं, उनको भी आप यहां पर देखिएगा। सबसे पहले बोला गया है देखना कि टिप्पण लिखने में पूर्व ptrachar का हवाला और टिप्पणी लिखने से पहले स्पष्ट रूप से देना चाहिए, ठीक है। कि जो टिप्पणी लिखने वाला व्यक्ति होता है कि जो उससे पहले का जो ptrachar हो गया है उसका हवाला भी होना चाहिए और ये आपको बिल्कुल स्पष्टता के साथ देना रहेगा, ठीक है। और टिप्पणी अलग कागज पर ही लिखी जानी चाहिए, ये बात भी बहुत महत्वपूर्ण है। ये आपको कई बार पूछा जा सकता है कि जो टिप्पण है वो आपके जो मूल पत्र पर ही लिखा जाएगा या फिर अलग कागज पर। तो यहां पर आप ध्यान में रखिएगा, टिप्पणी जो है वो अलग कागज पर ही लिखी जाएगी, मूल पत्र पर वो तभी लिखी जाएगी जब आपका अपने ही विभाग के मामलों में कोई टिप्पणी हो रही हो, ठीक है। तो उसको आप एक बार ध्यान में रखिएगा, है ना। सिंपल सी बात है कि टिप्पणी जो है वो अलग कागज पर लिखी जाएगी, लेकिन अपने विभाग के मामलों में टिप्पणी जो है वो किस पर लिखी रहती है, मूल पत्र पर लिखी रहेगी, ठीक है। अमूमन जो आपकी टिप्पणियां हैं वो अलग कागज पर ही लिखी जाती हैं, ठीक है। तो जब अपने ही विभाग से संबंधित बात हो तो फिर वो जो है उसी मूल पत्र पर लिख लिखी जा सकती है, ऐसा भी पॉसिबल है, ठीक है। अनुच्छेदों को संख्याबद्ध कर देना चाहिए। अगली चीज ये बोल रहा है कि जो अनुच्छेद हैं उनको हमें संख्याबद्ध जरूर करना होता है, ठीक है।
तो इसको आपको ध्यान में रख लेना है कि इससे क्या रहेगा, जो अधिकारी है उसको जो है टिप्पणी पढ़ने में आसानी रहेगी। ठीक है, इसके बाद ये बोल रहा है कि टिप्पणी के मूल विषय का आरंभ में ही उल्लेख कर देना चाहिए होता है। ठीक है, कि भाई टिप्पणी का जो मेन विषय है उसको हमें शुरुआत में ही उल्लिखित करना जरूरी है। ठीक है, मतलब स्पष्ट करना चाहिए कि वह किस समस्या या किस मामले को लेकर के जो है टिप्पणी लिख रहा है, जो एक टिप्पणीकार है। ठीक है, तो यहां पर भी आपको मतलब ऑब्वियस सी बात है कि अगर हम जब तक अपना विषय ही स्पष्ट नहीं करेंगे तब तक हम कोई भी बात जो है वो आसानी से नहीं समझ सकते। तो इसलिए ये पहली बात बोल रहा है कि मूल विषय को आरंभ में ही हमें क्या कर देना चाहिए, उल्लेखित कर देना चाहिए। और निर्देशों का क्रम पत्रों के क्रम के अनुरूप ही होना चाहिए कि भाई जो भी हम उसमें निर्देश इत्यादि दे रहे हैं उससे संबंधित जितने भी पत्र हमें मिल रहे हैं उन उसके क्रमानुसार ही हमें जो है वो क्या है, निर्देश इत्यादि जो है वो रखने चाहिए। और पत्रों के संबंध में उठाई गई समस्या को संबद्ध सामग्री आवश्यक हो तो टिप्पण के साथ भेजी जानी चाहिए। तो ये भी यहाँ पर महत्वपूर्ण बात है देखना कि कोई भी जो आपका ये देखें कि भाई पत्र से समस्या संबंधित कोई समस्या है, यानी कि आपके पत्र में कोई समस्या उठाई गई है, उससे संबंधित अगर कोई सामग्री इत्यादि है तो वो भी तो उसमें ही भेज देनी चाहिए। ये भी एक महत्वपूर्ण बात है टिप्पण के लिए देखना, और इसकी विशेषता में आ जाएगी। अंत में ये बोल रहा है कि टिप्पणकर्ता के संक्षिप्त हस्ताक्षर बाईं ओर किए जाते हैं। ये प्रश्न भी कई बार पूछे गए हैं, आपने lt commission या lt tet में देखे होंगे, बहुत बार ये प्रश्न पूछे हुए हैं देखना कि जो आपके टिप्पणीकर्ता के हस्ताक्षर जो हैं वो किस ओर होते हैं, तो ये बाईं ओर ही रहेंगे, संक्षिप्त हस्ताक्षर इसमें रहते हैं, इसको आपने ध्यान रखना है। तो ये भी महत्वपूर्ण बात है देखना, हो सकता है इसको भी आपको पूछा जाए। ठीक है, तो अगर यहाँ पर आप देखें कि ध्यान देने योग्य वाली बात जो है वो कौन सी रही है, तो इसको भी आप एक बार याद रखिए, है ना। तो ये तो हो गया आपका जो सामान्य सी चीज़ें हैं जिनको आपको यहाँ पर मुख्य रूप से याद रखना है कि एक टिप्पण लेखन में जो है ध्यान देने वाली बातें कौन सी रहती हैं। ठीक है, तो इनको आप एक बार ज़रूर देखिएगा। ठीक हो गया कि हस्ताक्षर कहाँ पर रहेंगे, बाईं ओर रहेंगे। ओके, तो ये सामान्य सी विशेषताएं या फिर ध्यान देने योग्य बातें हैं, इनको एक बार देखना है। अब इसके बाद आपको टिप्पणी के उद्देश्य के बारे में भी जानकारी रखनी है। तो टिप्पणी के क्या-क्या उद्देश्य होते हैं टिप्पण के, इसको भी आप एक बार समझ लीजिएगा। तो सबसे पहली बात यहां पर टिप्पण के उद्देश्य में क्या बोल रहा है देखना कि अधिकारी को पत्र व्यवहार में निहित सभी तथ्यों एवं सभी समस्याओं आदि की जानकारी देना। पहला मुख्य उद्देश्य यह है कि भाई जो अधिकारी है उसको जो भी हमारा पत्राचार है या पत्र व्यवहार हो रहा है, जो भी तथ्य उसमें दिए गए हैं, जो भी समस्याएं हैं, जो भी सुझाव हैं, जो भी निर्देश इत्यादि दिए गए हैं, उनकी जानकारी देना, ये इसका पहला उद्देश्य माना जाता है। किसी भी बात को उसमें हम जो है छुपा नहीं सकते।
दूसरी चीज है कार्यवाही की विभिन्न दिशाओं एवं विकल्पों का स्पष्टीकरण करना। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण उद्देश्य है देखना कि जो भी कार्यवाही है उसकी जो जो भी दिशाएं हैं और जो जो भी उसमें विकल्प हैं उनको भी स्पष्ट किया जाना चाहिए। और लास्ट आता है कि जो आपका टिप्पणीकार है वो तर्क सहित संकेत भी कर सकता है और सर्वश्रेष्ठ श्रेष्ठ विकल्प कौन सा है, ठीक है। यानी कि जो टिप्पणीकार हैं वो तर्कशील भी होना चाहिए, है ना, तभी वो तर्क संकेत भी कर सकता है कि भाई कौन सा विकल्प सही है और कौन सा जो है वो नहीं है, ठीक है। इसको आपने ध्यान रखना है। तो मुख्य रूप से आपके ये तीन क्या हैं टिप्पण के उद्देश्य हैं। और लास्ट में बोला गया है कि टिप्पणीकार का जो मुख्य उद्देश्य रहता है वो क्या रहता है, अधिकारी को दुविधा मुक्त करवाना रहता है, जो कि मैंने आपको पीछे भी बात बता दी थी कि जो हमारा ये टिप्पण होता है देखना, या जो टिप्पण करता होता है जिसको ये टिप्पण कार्य सौंपा गया होता है, उसकी मुख्य बात जो यही रहती है कि वो क्या करे, दुविधा में डाले नहीं बल्कि दुविधा से निकालने वाला होना चाहिए। तो ये बोल रहा है कि अधिकारी को दुविधा मुक्त होकर जो है उचित निर्णय लेने में सहायता करता है। तो ये तीन चार उद्देश्य हैं जो आपको ध्यान में रख लेने हैं टिप्पणी के। इन्हीं उद्देश्यों के आधार पर ही जो है आपका टिप्पण अच्छा माना जाएगा, तो इसको आप यहाँ पर याद रख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया इसका उद्देश्य। अब इसके बाद आखिरी में जो बात आती है देखना, ये है टिप्पण के कौन-कौन से भेद हैं। तो यहाँ से भी अगर आपको प्रश्न पूछें तो थोड़ा सा इसको भी आपने देखना है कि टिप्पण के जो मुख्य उद्देश्य, मुख्य जो प्रकार हैं वो कौन-कौन से हैं। तो ये लगभग सात प्रकार के टिप्पण रहते हैं देखना। इसको आपको डिटेल से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको थोड़ा सा इसको समझना है। सबसे पहले आता है यहाँ पर देखना सूक्ष्म टिप्पण, ठीक है। सूक्ष्म टिप्पण या ये जो आपके टिप्पण के भेद हैं, ठीक है, ये क्यों बने? देखिए कई बार जैसे हम प्रश्न को भी देखते हैं ना, हमसे कोई प्रश्न पूछा है तो कुछ प्रश्नों को हम बोल देते हैं कि ठीक है इसका उत्तर देने की कोई ज़रूरत नहीं है, सबको पता हो जाता है, या फिर आप ये कहेंगे कि हाँ एक शब्द में भी दे देंगे उसका उत्तर। कुछ प्रश्न ऐसे जटिल होते हैं जिनका उत्तर आपको बहुत ही गंभीरता के साथ, सरलता के साथ देना होता है, ठीक है। तो उसी के आधार पर भी आप देखते हैं कि कुछ पत्र कार्यालय में ऐसे आएंगे जिनके ऊपर आपको सिर्फ अपनी सहमति देनी होती है, कुछ पत्र ऐसे आएंगे जिस पर आपको बिल्कुल स्पष्टता के साथ, तार्किकता के साथ जो है उस पर विचार करना पड़ेगा। कुछ प्रश्न ऐसे होंगे जिसमें हमें हमसे सुझाव इत्यादि मांगे गए होंगे, तो उस पर भी हम पहले टीका टिप्पणी करेंगे, उसके बाद ही सुझाव प्रस्तुत कर पाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि टिप्पण के जो भेद हैं वो वैसे ही बने जैसे आपके जो सरकारी कार्यालय में जो पत्र आते हैं उसके नेचर को देखते हुए, ठीक है। तो यहाँ पर इसी वजह से जो है इसके छः सात जो है रूप या छः सात भेद इसके माने गए हैं, इनको आपको समझना है। तो सबसे पहले आपका सूक्ष्म टिप्पण, जिसको शॉर्ट नोटिंग कहते हैं।
क्या कहा जाता है इसको? शॉर्ट नोटिंग, ठीक है। यानी कि आप ये कहेंगे कि जिन पत्रों का उत्तर देना अपेक्षित ना हो वही आपका क्या कहलाता है, सूक्ष्म टिप्पण कहलाता है, ठीक है। यानी कि उस, जैसे मान लीजिए कोई पत्र आ गया, उसका उत्तर तो जरूरी नहीं है, लेकिन फिर भी उस पत्र को पढ़कर जो अधिक अधिकारी रहता है देखना, वो उसके हास्य पर क्या लिख देता है, केवल निर्देश लिख देता है, ठीक है। वही आपका क्या कहलाता है, सूक्ष्म टिप्पण कहलाता है, ठीक है। यानी कि इसके बाद वो क्या भेज दे, उस पत्र को जो है भेज देगा आगे, तो वहां पर सिंपली इतना लिखता, इतना ही लिख देगा, कृपया मिल लीजिए, या ठीक है, या देख लीजिए, इतना सा कहेगा। या फिर वो आगे बोलेगा अवलोकनार्थ, जो इसका बिल्कुल सटीक शब्द रहता है, क्या रखेगा वो इसमें शब्द लिख के, अवलोकनार्थ, ठीक है। यहां पर ये एक ही शब्द हो जाएगा, अवलोकनार्थ, या फिर सम्मति के लिए, या फिर देख लीजिए, या फिर ठीक है, ठीक है, या अपनी सम्मति मौखिक रूप में दे दीजिए, कुछ भी वो लिख सकता है, सिर्फ इतना सा, और कोई भी उसमें और करने की जरूरत नहीं है। इसको टीप के नाम से भी जानता है, खाली टीप भी इसको कहा जाता है, ये भी आपको जानना है। और इसको ही हम सूक्ष्म टिप्पण भी कहते हैं, या छोटी टिप्पणी भी आप इसको कह सकते हैं, ठीक है। तो इतनी सी बात ही इसमें रहेगी, यानी कि इसमें उत्तर की कोई अपेक्षा नहीं है, है ना। तो ये पहली चीज हो गई। दूसरे नंबर पर आता है आपका सामान्य टिप्पण। अब सामान्य टिप्पण से हम क्या समझते हैं, नए पत्र कागज पर जब नई कार्यवाही शुरू हो जाती है, तो यहां पर यह क्या कह रहा है कि कार्यालय में जब कभी भी किसी नए पत्र को नए कागज पर नई कार्यवाही जब शुरू होती है, या फिर उस पर जो टिप्पणी हम लिखते हैं वही क्या कहलाता है, आपका सामान्य टिप्पण कहलाते हैं, कहलाता है। यानी कि आप इसको ऐसे ले सकते हैं कि आपके कार्यालय में कोई पत्र आया, उस पत्र का उत्तर आपको अब बिल्कुल सीधे से देना है, या उस पर आपको सुझाव देने हैं, या फिर उस पर आपको कुछ आपत्तियां बतानी है, तो वो नए कागज पर ही आप लिखते हैं, जो कि हमने पहले पढ़ा भी है, ठीक है। यानी कि नए कागज पर नई कार्यवाही जब हम शुरू कर रहे हैं तो वही आपका क्या है, एक आपका सामान्य टिप्पण है, जिसको आप सिंपल नोटिंग के नाम से जानते हैं। अब आता है संपूर्ण टिप्पण, यानी कि फुल नोटिंग क्या है। इसका मतलब यही है कि जो आपका विस्तृत हो, जो विश्लेषणात्मक हो, ठीक है, है ना। इसमें मतलब हर चीज़ आपको देनी पड़ेगी कि पहले का जो इतिहास है, जिसको पृष्ठभूमि भी हम कहते हैं, ठीक है, पूरी उसमें तार्किकता आपको रखनी पड़ेगी। पहले जो कार्यवाहियाँ उस पर हुई हैं उसका हवाला भी देना रहता है, ठीक है। और जो भी उसमें अभियुक्तियाँ या जो छोटी-छोटी टिप्पणियाँ कही गई हैं, उन सब चीज़ों को आपको क्या करना पड़ता है, उसमें मेंशन करना पड़ता है। और जितने भी तर्क इत्यादि उसमें दिए गए हैं उनको भी हमें परिपुष्ट करना रहता है, यानी कि वो संपूर्णता उसमें आपको दिखानी पड़ेगी। इसीलिए इसको बोला गया है कि ये अपने आप में क्या है, एक संपूर्ण टिप्पण रहेगा, यानी कि विस्तृत, विश्लेषण परक, सुझाव परक जो है ये होता है, ठीक है। ये चीज याद रख लेना है। विभागीय टिप्पण, इसको आप कहेंगे सेक्शनल नोटिंग, यानी कि आपके विभाग से संबंधित। जैसे आप देखते हैं ना कि एक पत्र जो है वो अलग अलग विभागों से होकर के भी गुजरता है, तो अलग अलग विभागों में क्या होगा, उसके ऊपर जो है अलग अलग कार्यवाही या यूं कहें कि अलग अलग वहां पर टिप्पणियां तैयार की जाएंगी जहां जहां भी वो पत्र जाएगा। तो इसी चीज़ को ही हम क्या कहते हैं, विभागीय टिप्पण के नाम से या फिर सेक्शनल नोटिंग के नाम से जानते हैं। इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर नित्यक्रमिक टिप्पण। नित्यक्रमिक जो आपका टिप्पण कहलाता है इसको हम रूटीन नोटिंग कहते हैं। यानी कि कार्यालय में आप इस तरीके के जो टिप्पण है वो देखते हैं कि छोटे छोटे मामले से संबंधित कुछ टिप्पण रहते हैं जो कि आपको प्रतिदिन, नित्य का मतलब रोज हुआ है ना, नित्य प्रतिदिन, ठीक है, जो कार्य में लाते ही हैं वही आपका क्या है, नित्यक्रमिक टिप्पण कहलाता है। इसके बाद है अनौपचारिक टिप्पण। अनौपचारिक टिप्पण से हम क्या समझते हैं, जिसको हम कहते हैं अनऑफिशियल नोटिंग। तो इसको भी आप एक बार जो है वो जरूर ध्यान दें कि जो आपका अनौपचारिक टिप्पण या फिर अनऑफिशियल नोटिंग है, इससे हम क्या समझेंगे, ठीक है। यानी कि एक विभाग से दूसरे विभाग को भेजे जाने वाले जो टिप्पण हैं इनको ही हम क्या कहते हैं, आपका अनौपचारिक टिप्पण कहते हैं, ठीक है। इसमें जो आपका जो टिप्पण लेखन होता है देखना, उसको किसी भी प्रकार की जो औपचारिकता इत्यादि जो है वो पूरी करनी नहीं होती है, इसीलिए इसको अनौपचारिक बोला गया है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका आनुषंगिक टिप्पण, ये आखिरी भाग है इसका देखना। इसमें क्या रहता है कि जो अधिकारी के संक्षिप्त हस्ताक्षर युक्त सहमति इसमें आपको रहती है, यानी कि इसमें कुछ ज्यादा चीजें नहीं है। आनुषंगिक का मतलब यही है कि जो चीज आवश्यक है, ठीक है। यानी कि जो मुख्य टिप्पणी आपने की उसके नीचे ये बोल रहा है कि बगल में अधिकारी जो रहता है देखना, उसके द्वारा अपनी टिप्पणी जोड़ दी जाएगी, ठीक है, वही आपका आनुषंगिक टिप्पण है। अब अधिक मान लीजिए आप ऊपर कुछ भी चीजें कही गई हैं, फिर जो मुख्य अधिकारी हैं जिसको वो भेजा जाना है या जिसने उसको भेजना है वो क्या करेगा, अपने अपना टिप्पण उसकी अपनी ओर से लिख के दे देगा कि ये अनुमोदनार्थ हैं या फिर इसको अनुमोदित किया जाता है या फिर कुछ भी चीज़ है या फिर ये जो ऊपर सुझाव दिए गए हैं वो सब सही हैं, ठीक है। और लास्ट में वो क्या करेगा, उसमें अपने जो है हस्ताक्षर देकर अपनी सहमति या असहमति जो भी उसने देना हो, ठीक है, वो उसको रखेगा। और यही आपकी जो आपकी हस्ताक्षर युक्त सहमति या असहमति दोनों चीजें लिख लेना। यहाँ पर यहाँ पर मैंने एक ही चीज रखी है देखना, इसको आप लिखिएगा, सहमति और असहमति कुछ भी हो सकता है। जब वो दे देगा लिख करके नीचे अपने हस्ताक्षर कर लेगा, तब जो है आपका आनुषंगिक टिप्पण बन जाएगा। यानी कि जो मेन अधिकारी है जिसने उसको भेजना है वो लास्ट में ही क्या करेगा, अपने हस्ताक्षर करेगा, फिर चाहे वो उससे सहमत हो या असहमत हो वो उसको लिख के रखनी पड़ेगी बात। तो ये थे आपके सात प्रकार के जो भेद हैं टिप्पण के, इनको आप एक बार देखें। बाकी यहां से आपको टिप्पण के इससे अलावा कोई भी प्रश्न मेरे हिसाब से तो नहीं बनेगा, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि इसमें मुझसे कुछ चीज़ें छूट गई हैं तो एक बार आप जो है ज़रूर जो भी आपके पास किताबें हैं, जो भी आपके पास और मटेरियल है, वहाँ से इस चीज़ को देख सकते हैं, ठीक है। तो I hope कि ये आप सब लोगों के लिए उपयोगी साबित होगी क्लास। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम जानेंगे अब प्रारूप लेखन के बारे में। ओके, बाय बाय, मिलेंगे हम नई क्लास में नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ।